Hello my dear students, my name is Sunil Shinde, welcome to Shinde's chemistry techniques. चलिए भाई, बहुत दिन हो गए आप लोगों का ये चैप्टर पेंडिंग है, क्योंकि उसके पीछे रीज़न ये है कि यहाँ पे बीच में आपका नीट, जे डबल ई, सी ई टी सब उनके काम बहुत सारे बढ़ गए थे। ओके, उसके लिए हम कुछ नहीं, और दूसरे भी हमारे भी ऑनलाइन क्लासेस बहुत सारे थे, तो इसलिए प्रॉब्लम आ गया था। उसलिए मैं बहुत आपका, इसके लिए मैं दुख व्यक्त करता हूँ, समझ ऐसा बोलूँगा मैं, क्योंकि बहुत दिन का गैप पड़ गया है। ठीक है, अब यहाँ से गैप नहीं पड़ेगा, अब आपका पोर्शन फटाफट फटाफट भागेगा। चलिए अब आप अपना स्टडी स्टार्ट करते हैं अब आपसे, ठीक है ना। कुछ अब जो होता है अच्छा होता है, थोड़ा बहुत लाइफ में ब्रेक भी ज़रूरी है, ऐसा बोल सकते हैं हम लोग। तो थोड़ा सा मान के चलिए कि ब्रेक ले लिया हमने थोड़ा सा, ओके। चलिए अब स्टार्ट करते हैं अभी हम लोग। ठीक है, तो अभी अपना जहाँ तक हुआ था अपना वो रिएक्शंस ले रहे थे हमने glucose, उसके आगे हम मूव कर रहे हैं। तो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म इन glucose ये देखने वाले, इसको जर्मन नोबेल लॉरेट ने 1902 में दिया हुआ है। ये आपके टेक्स्ट बुक में तो सारे पॉइंट्स कवर कर रहा हूँ। तो देखिए अभी ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म हम लोग हेलोजन डेरिवेटिव में पढ़ चुके हैं। अगर कायरल कार्बन एटम प्रेजेंट होगा, मतलब asymmetric carbon atom means dissymmetric carbon atom, वो क्या होता है कि कार्बन की वैलेंसी फोर होती है, तो फोर वैलेंसी फोर एटम्स या ग्रुप से सराउंडेड या फिर बॉन्डेड होना चाहिए, उसको हम क्या बोलने वाले हैं, कायरल कार्बन एटम। जैसे अब यहाँ पे देखिए, ये कार्बन कायरल है, यहाँ पे इसको ये वन कार्बन है, ये टू कार्बन है, ये थ्री कार्बन है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है। glucose का स्ट्रक्चर है ये। तो इसमें अगर आप देखेंगे ये जो कार्बन है सेकंड, तो ये कायरल क्यों है कार्बन, क्योंकि हमने इसको फिशर प्रोजेक्शन से बताया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए ये सी एच ओ ग्रुप से अटैच है, एक ओ एच ग्रुप से, एक एच, और ये पूरे ग्रुप से अटैच है, इसलिए ये हो जाएगा आपका कायरल। इसको मैं स्टार बनाता हूँ, कायरल को स्टार से डिनोट करते हैं। वैसे ही देखो यहाँ पे सेकंड, यहाँ भी देखो ये पूरा ग्रुप, यहाँ का ये पूरा ग्रुप हाइड्रोजन और ओ एच, समझ आ रहा है। ये कंप्लीट ग्रुप, यहाँ पे ये कंप्लीट ग्रुप, देखो ये पूरा ग्रुप यहाँ से, ओके, और यहाँ से पूरा ग्रुप। तो आप देखो ये जो कार्बन है ये ये वाले ग्रुप से अटैच है, दूसरे ग्रुप से अटैच है, फिर एच और ओ एच, ओके। तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका कायरल। वैसे अब यहाँ पर वैसे होगा, ये कायरल, ये कायरल, समझ आ गया ना। ये ग्रुप ओ एच, ये कंप्लीट, ये ग्रुप बड़ा ग्रुप और ये एच ऐसा। तो ये चार कायरल है। ऐसे यहाँ पर देखिए इसकी नंबरिंग करते हैं one two three four five six, कितने कायरल है, वन टू थ्री फोर कायरल है इसके अंदर। फिर इसमें देखिए यहाँ पर नंबरिंग करते हैं one two three four five six, तो कितने कायरल है, वन टू थ्री फोर, ऐसा। ये देख लीजिए, मतलब glucose में फोर कायरल है, ग्लूकोनिक एसिड में फोर कायरल है, सैकरिक एसिड में फोर कायरल है। हमने पूरी रिएक्शन देखी सबकी।
तो ये आपका ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म ये देखना है, मतलब यहाँ पर अभी जो glucose होगा वो कैसा होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ओके। और डेक्स्ट्रो रोटेटर क्योंकि राइट साइड घूमता है वो, तो इसलिए वो डेक्स्ट्रो रोटेटर ही है glucose. तो ये याद रखना है glucose, तो उसका जो रोटेशन अल्फा रोटेशन वो याद रखना पड़ेगा आपको। यहाँ पर कितना होता है, 52.5 होता है एक्चुअली डिग्री, इतना होता है ये रोटेट, ये निकालता है अल्फा, तो इसलिए डेक्स्ट्रो रोटेटरी, नहीं तो फिर प्लस, प्लस वैल्यू प्लस में होता है ये। एक मिनट, हम ऐसा लिख देते हैं इसको, नहीं तो डायरेक्ट लिख देता हूँ इतना, ओके। ये देखो प्लस फिफ्टी टू। तो अभी आपके जो टेक्स्ट बुक में है इसकी जो वैल्यू जो दी है 52.7 दी है, ये ओल्ड वैल्यू, न्यू वैल्यू जो है वो 52.7 दी है उन्होंने, ओके। ये आपके टेक्स्ट बुक की अभी की वैल्यू रिसेंटली है 52.7 डिग्री, ओके। ये इसके लिए क्या होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, डेक्स्ट्रो, डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, ये आपको याद रखना है इसका बस। ये glucose का थोड़ा इन्फॉर्मेशन कि अब ये डेक्स्ट्रो रोटेट क्यों है, क्योंकि इसके पास ये ऑप्टिकल एक्टिव है, इसका जो अल्फा रोटेशन है वो कितना है 52.7 डिग्री है, और इसलिए इसको डेक्स्ट्रो रोटेटरी बोलते हैं ऐसा। क्लियर है? तो glucose, ग्लूको, ग्लूकोनिक एसिड, सैकरिक एसिड, ये क्या होगा आपका ऑप्टिकल एक्टिव है, क्योंकि इसमें चार चार है, चार क्या है, कायरल कार्बन एटम है, इसके अंदर भी फोर है, one two three four, one two three four, one two three four. Clear है? बिल्कुल बिल्कुल क्लियर हो गया। छोटे कंसेप्ट है, बस आपको ये याद रखना है। ऐसा तो ये हेलोजन डेरिवेटिव के साथ वहां से लिया गया, इसलिए कोई प्रॉब्लम है नहीं, इजी कंसेप्ट है, कर लीजिए नोट डाउन। चलिए अब देखते हैं D and L configuration system समझते हैं। अब ये होता क्या है, डी एल, कैपिटल डी और स्मॉल, स्मॉल नहीं है, कैपिटल डी और कैपिटल एल है। अभी आपको देखो, आप लोगों ने इसके पहले पढ़ा था small D small L, small D मतलब होता है डेक्स्ट्रो, क्या पढ़ा था आप लोगों ने, डेक्स्ट्रो रोटेटरी, और स्मॉल मतलब होता है लिवो रोटेटरी, याद आ रहा है आपको, लिवो रोटेटरी, ये ऐसा है, ओके। तो डेक्स्ट्रो रोटेटरी, लिवो रोटेटरी, क्लियर है बिल्कुल ये। तो लेकिन यहाँ पे कैपिटल डी ये कॉन्फ़िगरेशन है, शुगर को रिप्रेजेंट करने का ये कॉन्फ़िगरेशन है। कॉन्फ़िगरेशन कैपिटल डी का मतलब क्या होता है मैं समझाता हूँ आपको। अब ये ग्लिसरल्डिहाइड का एग्जांपल है, किसका एग्जांपल है, ग्लिसरल्डिहाइड। अब इसमें देखो कायरल लास्ट, अब इसमें तो एक ही कायरल है, अभी glucose का लेके देखेंगे हमें समझ आएगा। तो लास्ट कायरल कार्बन, देखो लास्ट कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप अगर राइट साइड है, राइट साइड है तो डी बोलते हैं इसको। और ये प्लस का मतलब ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी को होता है, डी को ऐसा भी लिख सकते हैं आप प्लस, एल को आप क्या लिख सकते हैं माइनस, ये आपको मालूम है। तो ये डी मतलब कॉन्फ़िगरेशन होता है, इसका मतलब होता है कि आपका ये कॉन्फ़िगरेशन बताया कि इस कार्बन के के अरेंजमेंट में देखेंगे तो OH ग्रुप राइट साइड, ऐसा बता अरेंजमेंट, ये कॉन्फ़िगरेशन हो गया ये। तो इस कार्बन के राइट साइड OH है, अगर इस कायरल कार्बन एटम के लेफ्ट साइड अगर OH है तो L आएगा। देखो कॉन्फ़िगरेशन डी एल ये क्या हो गया कॉन्फ़िगरेशन, और प्लस मतलब होता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, माइनस मतलब लीवो रोटेटरी। देखो दोनों चीज समझाइए, समझाने के लिए एग्जांपल, डेक्स्ट्रो रोटेटरी तो मतलब यह हो गया आपका कि लास्ट जो कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप कहां पर है, राइट साइड है, लास्ट लास्ट बोल रहे हैं। अब इसमें देखिए अभी glucose एग्जांपल लेके आपको बताता हूं मैं कैसे करना है। तो क्लियर हुआ ये टर्म। तो अगर लास्ट कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप अगर राइट साइड है तो डी आएगा कैपिटल डी, और अगर लेफ्ट साइड है तो कैपिटल एल आएगा। देखिए कंसेप्ट क्लियर हुआ क्या आपका, देख लीजिए क्लियर है। तो मैं अभी आपको एक वाले एग्जांपल लेके बताता हूँ, glucose का एक लेके बताता हूँ आपको, तो फिर आपके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। छोटे छोटे टर्म है, समझने वाले, एग्जाम में लिखने नहीं आएंगे, एमसीक्यूज में आएंगे। या तो स्ट्रक्चर ड्रॉ करने बोलेगा या तो एमसीक्यूज में आएगा, ठीक है। एमसीक्यूज अच्छे बनते हैं इससे। तो अब देखते हैं यहाँ पर glucose का भी देखेंगे स्ट्रक्चर सी एच ओ, देखिए अब यहाँ पर टू थ्री फोर, ये फाइव और ये सिक्स। देखिए ये फर्स्ट कार्बन सेकंड कार्बन से अटैच ओ एच ग्रुप यहाँ पे होगा, एच यहाँ पर होगा, यहाँ पर एच होगा, इधर ओ एच होगा, यहाँ पर ओ एच होगा, इधर एच होगा। आपको कैसे याद रखना है, थर्ड कार्बन देख रहा है वन टू, थर्ड कार्बन का एच इधर होता है, बाकी सारे ओ एच उस साइड होंगे, राइट साइड, ठीक है ना। एच ही लेफ्ट साइड होता है एक ही, वो भी थर्ड का, हर इसमें यही रहेगा आपको। ये देखो यहाँ पे ओ एच लिखा मैंने, देखो यहाँ पे एच लिखा, और यहाँ पे लास्ट में सी एच टू ओ एच, ये सिक्स कार्बन, ये ऐसा हो गया बिल्कुल। तो अब देखो ये कायरल कार्बन है, ये कायरल कार्बन है, ये कायरल कार्बन है, ये कायरल, चार कार्बन, तो लास्ट कौन सा ये है, तो लास्ट कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप कहां पर है, राइट साइड। तो मैं इसको लिखूंगा डी, और glucose होता है डेक्स्ट्रोरोटेटरी, इसलिए प्लस glucose, ये नाम आएगा इसका। डेक्स मतलब डी आपका कॉन्फ़िगरेशन बता रहा है, प्लस मतलब डेक्स्ट्रो रोटेटरी glucose, ये नाम होगा। Glucose का भी ये नाम होता है, डी प्लस glucose ऐसा लिखते हैं। Glucose हम मालूम है, glucose जनरल हो गया, फिर कई बार प्लस glucose लिखते हैं, फिर पूरा नाम ये होगा डी प्लस glucose, ये याद कर लीजिए, करते जाइए स्ट्रक्चर याद, बिल्कुल ईजी हो जाएगा आप लोगों के लिए, ठीक है। अगर आप हमने समझ ले ये वाला OH ग्रुप इधर होता, अब मान मान के चल लेते हैं ये ग्रुप इधर होता है, क्योंकि glucose तो डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, उसको पॉसिबल है, तो यहाँ पे एल होना है। अब कोई जरूरी नहीं कि एल यहाँ प्लस हो, ऐसा कुछ नेगेटिव मतलब डेक्स्ट्रो भी हो सकता है, लेवो भी हो सकता है। हो गया अरेंजमेंट भाई, ये हो गया आपका ऐसा, क्लियर है। चलो इसको कर लीजिए। ओके, अब देखते हैं रिंग स्ट्रक्चर ऑफ glucose. तो ये हमने पढ़ लिया अभी यहाँ तक आ गया डी प्लस glucose, ठीक है। डी का मतलब है आपका लास्ट कायरल कार्बन एटम से अटैच, लास्ट कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप कहाँ पे होना चाहिए, राइट साइड। ये मेरे ख्याल से अभी क्लियर हो गया होगा। लास्ट कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप अगर राइट साइड तो डी आ रहा है, कैपिटल डी, हाँ स्मॉल डी बोलो तो यही है, प्लस लिखो या स्मॉल डी लिखो, बात एक ही रहता है। ओके चलिए अब इसके दो स्ट्रक्चर पॉसिबल होगा। अब इसके मतलब कि बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस के एविडेंस लेके हम लोगों ने इसको बनाया हुआ है। तो फिशर प्रोजेक्शन है ये आपका, ये फिशर प्रोजेक्शन, ये जो स्ट्रक्चर है आपका, ये ये फिशर प्रोजेक्शन है आपका। तो उसके दो क्या होंगे, एक दूसरे के इक्विलिब्रियम सेटअप होंगे यहाँ पर, अल्फा बीटा।
तो कैसे होंगे देखो अब यहाँ पर, तो जो फर्स्ट अल्डिहाइडिक ग्रुप जो है फर्स्ट कार्बन, ठीक है ना, इसका फर्स्ट कार्बन जो अल्डिहाइड ग्रुप है तो क्या आता है सी एच ओ। तो यहाँ पर देखो फिफ्थ कार्बन का जो ओ एच है, ओ एच यहाँ पे, ओ एच का एच यहाँ पे अटैच हो गया और ऑक्सीजन देखो यहाँ पे रिंग में आ गया, दिख रहा है, ये जो ऑक्सीजन दिख रहा है मैं बना रहा हूँ फिर से, ये ऑक्सीजन दिख रहा है, ये तो ओ एच ग्रुप था ना यहाँ पर, ओ एच का ओ यहाँ रह गया, एच जाके यहाँ ऑक्सीजन का सेट हो गया, बॉन्ड डबल बॉन्ड था ना सी एच ओ यहाँ पे अटैच हो गया, ये बन गया आपका क्या, हेमी एसिटल स्ट्रक्चर। अगर आपका फर्स्ट कार्बन से अटैच ओ एच ग्रुप, देखो ओ एच ग्रुप अगर कहाँ पर राइट साइड है तो अल्फा आएगा, तो एक और नाम बढ़ गया अभी अल्फा, क्यों आ रहा है, क्योंकि फर्स्ट कार्बन, इसको बोलते हैं एनोमेरिक कार्बन बोलते हैं इसको, क्योंकि इसके पहले कैसा था वो साइक्लिक के पहले वो अल्डिहाइडिक ग्रुप था वहाँ पे, बिफोर साइक्लाइजेशन, तो यहाँ पे क्या था अल्डिहाइडिक ग्रुप था। क्लियर है बेटा? तो अभी देखिए यहाँ पर, इसलिए अल्फा, अल्फा फर्स्ट कार्बन से अटैच OH यहाँ रहेगा तो अल्फा आएगा। डी क्यों आ रहा है, लास्ट कायरल कार्बन से अटैच OH ग्रुप राइट साइड था, प्लस क्यों आ रहा है क्योंकि ये तो एक्सपेरिमेंट से आने वाला है, तो वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी glucose, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं दूसरा, फर्स्ट कार्बन से अटैच, इसमें कार्बन कम हो गया, एक मिनट यही बना देता हूँ, एक कार्बन इसमें कम हो गया, फोर, ठीक है ना, ये हो गया, हो गया, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, एक कार्बन कम बन गया शायद मेरे से। तो देखो ऐसा है, ये फाइव और ये सिक्स। तो देखो यहाँ पे ध्यान देना अभी आपको, इधर ध्यान देना अभी आपको, तो इसको जरा बड़ा बना देता हूँ और यहाँ पर ओ एच ऐसा ले लेता हूँ। देखिए अभी इधर, यहाँ पे देखना अभी फर्स्ट कार्बन से अटैच OH ग्रुप कहाँ पर है, लेफ्ट साइड है, लेफ्ट साइड है उसलिए बीटा आएगा। डी क्यों आएगा, क्योंकि लास्ट कायरल कार्बन एटम से अटैच क्या होता है OH ग्रुप राइट साइड, उसके लिए डी आ रहा है, प्लस मतलब डेक्स्ट्रोरोटेटरी glucose. और इसका जो स्ट्रक्चर है पायरेनोज के जैसा है, किसके जैसा रहेगा इसका स्ट्रक्चर आपको याद रखना, ये पायरेनोज के जैसा है, ठीक है ना, ठीक है, ऐसा रहता है ये पायरेनोज, इस टाइप से पायरेनोज के जैसा इसका स्ट्रक्चर है, इसलिए इसको ग्लूकोपायरेनोज भी बोला जाता है। ग्लूकोपायरेनोज याद रहेगा क्या आपको नाम, क्या बोलेंगे इसको, ग्लूकोपायरेनोज भी बोलेंगे हम इसको। ओके क्लियर है। मैं आप चाहूँ तो इसका नाम बदल सकता हूं, अल्फा डी प्लस ग्लूकोपायरेनोज, पूरा नाम यह होगा अभी, और क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर ये ग्लूकोपायरेनोज जैसा, ये स्ट्रक्चर ऐसा इसका ग्लूकोपायरेनोज का, दिख रहा है अभी आपको, देख लीजिए फटाफट, दिख रहा है अभी आप लोगों को, छः सॉरी ऐसा रहेगा, वन टू थ्री फोर फाइव, हाँ वन टू, हाँ ठीक है, आप करेक्ट है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। इधर देखिए, तो ये ऐसा स्ट्रक्चर इसका, ठीक है ना, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ये आपका पायरेनोज है, पायरेनोज। तो अब मैं यहाँ पर इसके सिमिलर होगा, मैं इसको ऐसे एक नाम और अच्छा बढ़ा सकता हूँ। देखो अल्फा डी प्लस ग्लूको पायरेनोज, ये भी कर सकता हूँ मैं, ये भी राइट हो सकता है, लेकिन आपके टेक्स्ट बुक दिया नहीं है, आपके टेक्स्ट बुक दिया नहीं, लेकिन आप कर सकते हैं इसको, यहाँ भी कर सकते हैं आप ग्लूकोपायरेनोज। तो आप ये ज़्यादा आपके टेक्स्ट अभी किसमें आपको इसमें यही लिखा है, ठीक है ना, glucose, बस कर सकते हैं। आप बोलेंगे ये कहाँ से नाम आ गया, फिर अगर एमसीक्यू इसमें आ गया तो फिर बनेगा ही नहीं हम लोगों से। देख लीजिए, क्लियर है, ये आपको अच्छे का रिंग स्ट्रक्चर है ये। और अब इनको हम क्या बोलेंगे, अल्फा एनोमर, इसको बोलेंगे बीटा एनोमर, मतलब दो आपके एनोमर्स, इसका अल्फा एनोमर बीटा एनोमर, ये भी नाम दिया जा सकता है इसको, ठीक है ना। अभी हमको इसका बनाना है हावर्थ प्रोजेक्शन बनाना है इसको। अभी क्या बनाना है, अभी हमको हावर्थ प्रोजेक्शन बनाना है। अभी मैं यहीं पे बना के दिखाता हूँ क्योंकि स्ट्रक्चर ड्रॉ है, इधर देखिए जरा, हावर्थ प्रोजेक्शन बना के देख लेते हैं। मैं एक कुछ नहीं समझाना है इसको, आज कुछ है नहीं ऐसा, ड्रॉ करना सीखना है आपको, थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आप लोगों को, आपको आ जाएगा उसके अंदर, ठीक है ना। अब मैं आपको अब देखते हैं, ये साइंटिस्ट का नाम है, क्या नाम है इनका, हावर्थ नाम है इनका, ठीक है ना, हावर्थ प्रोजेक्शन नाम है, साइंटिस्ट के नाम पर है। ये फिशर प्रोजेक्शन है, उसके नाम पर है। तो ये आपका हेमी एसिटल भी बोलते हैं इसको, hemi ring structure, hemi acetal, alpha anomer, beta anomer, क्योंकि अल्फा एनोमर क्यों बोलेंगे, क्योंकि OH group right side, beta क्यों लेंगे लेफ्ट साइड, ऐसा रहेगा। अब इसका प्रोजेक्ट देखना है तो सबसे पहले क्या करना है, आपको एक ऐसा हेक्सागोनल रिंग ड्रॉ कर लेना है आपको यहाँ पर, और ऊपर टॉप पर आपको ऑक्सीजन डाल देना है, ऐसा ये बेसिक पहले बना लेना है आपको ऐसा। अब देखिए जो इस साइड जो होंगे, मतलब जो राइट साइड दिख रहा है आपको, राइट साइड जितने भी ग्रुप है वो प्लेन के नीचे आएंगे, ये सारे O H, O H, H, O H, ये जो ग्रुप है आपके, ये प्लेन के नीचे, मतलब नीचे लिखेंगे हम यहाँ पर। इसको नंबरिंग कर देते हैं पहले वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स कार्बन आपको ड्रॉ करना पड़ेगा, सी एच टू ओ एच, ये फिक्स रहता है, ये ऊपर रहता है, ठीक है। तो फर्स्ट कार्बन से अटैच ओ एच ग्रुप नीचे लिखा मैंने, देखो ये राइट साइड के नीचे और लेफ्ट साइड के ऊपर, देखो लिखा मैंने ऊपर, ये देखो ये नीचे लिखा मैंने ओ एच और इसको मैंने ऊपर लिखा, बराबर है। इसको मैंने नीचे लिखा, इसको मैंने ऊपर लिखा, देखो ओ एच, फिर इसको मैंने नीचे लिखा ओ एच को, और ये एच, और इसका एच यहाँ ड्रॉ करना हो गया हावर्थ प्रोजेक्शन। लेकिन कौन सा क्या नाम है इसका, ये नाम, यही नाम है इसका, alpha, alpha D plus glucose नाम आएगा, अल्फा डी प्लस glucose ये रहेगा। बीटा बनाना है मुझे, अगर बीटा बनाना है, नाम लिखूं क्या इसको, आपको आ गया समझ में, इसको हम क्या बोल रहे हैं, अल्फा डी प्लस glucose, ये नाम है, या फिर पूरा नाम क्या होगा, अल्फा डी प्लस ग्लूकोपायरेनोज भी हो सकता है, अल्फा एनोमर है, ओके, क्या बोले इसको, अल्फा एनोमर। अब अगर बीटा बनाना है तो इसको ऊपर पहुंचा दो, आपको याद है बीटा में ये वाला इधर होता है, देखो बना के दिखाता हूँ, याद आया, देखो ओ एच ऊपर हो गया, एच नीचे, ये हो गया बीटा, खत्म। आया समझ? हावर्थ प्रोजेक्शन आपको बनाना है, जैसे रिंग फॉर्म में रहता है हावर्थ, ठीक है ना। आगे आपको बनाते हुए कर, कर आएगा, आएगा क्या नहीं? हावर्थ प्रोजेक्शन इजी है। जो राइट साइड के जितने भी आइटम्स है ग्रुप है वो कहाँ लिखना है? प्लेन के नीचे, और लेफ्ट साइड के प्लेन के ऊपर। खत्म हो गया, ड्रॉ हो गया ये पूरा स्ट्रक्चर। कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, इजी है। आप थोड़ा प्रैक्टिस करके देखिए, आपको आ जाएगा। कर लीजिए इसको नोट। ओके, आप देखते हैं रिड्यूसिंग नेचर ऑफ glucose. तो glucose क्या करेगा? पॉजिटिव टेस्ट शो करेगा, किसके साथ? टॉलेंस के साथ और फेलिंग्स के साथ, तब उसको बोलेंगे reducing, reducing nature of sugar बोलेंगे। तो वही शुगर रिड्यूसिंग होगा जिसके जो टॉलेंस और फेलिंग के साथ पॉजिटिव टेस्ट देगा, मतलब सर रिएक्शन करेगा। ओके, उसको हम क्या बोलने वाले हैं? रिड्यूसिंग नेचर ऑफ glucose बोलेंगे। अब यहाँ पे हम देखने वाले हैं स्ट्रक्चर ऑफ fructose ले रहा हूँ मैं यहाँ पर अभी, ठीक है, हो गया वो। अब मैं यहाँ पर लेने जा रहा हूँ स्ट्रक्चर ऑफ fructose. ओके, अब देखते हैं structure of fructose. Structure of fructose, तो ये सारे आपके अभी मोनोसेकेराइड के स्ट्रक्चर पूरे हो जाएंगे। फिर डाइसेकेराइड है और आपका पॉलीसेकेराइड सिलेबस से हट गया, रिड्यूस हो गया अभी वो, ठीक है। 25% में आपका जो सिलेबस रिड्यूस है उसमें आपका पॉलीसेकेराइड के स्ट्रक्चर नहीं है, बहुत आसान हो गया। अभी सिर्फ आपको स्ट्रक्चर ऑफ fructose मतलब मोनोसेकेराइड्स और डाइसेकेराइड देखना आता, मोनोसेकेराइड अभी खत्म हो जाएगा। तो ये देखो डी माइनस fructose, fructose जो होता है वो लीवो रोटेटर, इसलिए माइनस। डी मतलब लास्ट कायरल कार्बन एटम से अटैच OH ग्रुप कहाँ होना चाहिए? आपका राइट साइड होना चाहिए, इसलिए डी माइनस क्यों हो गया? एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। तो ये आपका हो जाएगा क्या मालूम है क्या, लीवो रोटेटर हो जाएगा आपका। ये क्या हो गया आपका, लीवो रोटेटर ही हो गया। ओके, अब यहाँ पे कीटोनिक ग्रुप सेकंड पोजीशन पे है, अल्डिहाइड ग्रुप फर्स्ट पोजीशन रहता है। तो इसमें भी आपके कितने रहेंगे, इसमें 1 2 3, इसमें कितने कायरल कार्बन एटम दिख रहे हैं, 1 2 3। देखो glucose में 4 कायरल कार्बन एटम है और fructose में आपके 3 कायरल। याद रखना ये सब क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले हैं आप लोगों को, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए जरा यहाँ पर अभी इसका हम क्या करते हैं, रिंग स्ट्रक्चर बना के देख लेते हैं। अब देखो फर्स्ट कार्बन ये है, ये second carbon, third, fourth, fifth, six. अब देखिए आपको क्या करना है, second ketonic group second group है, तो सेकंड ग्रुप का ओ यहाँ पे आ देखो ये ओ ये आ गया, इसके साथ अटैच हो गया ओ, बराबर है। तो इसका जो एच है यहाँ का जो ओ, फिफ्थ का जो OH ग्रुप है ना, तो OH ग्रुप का ओ यहाँ पे, एच यहाँ पे जाकर अटैच हो गया देखो ऑक्सीजन के साथ, ओ यहाँ पे ये रह गया, एच जाके यहाँ पे अटैच, वहां भी ऐसे हो रहा था, एच यहाँ पे अटैच हो रहा था, ओ रिंग रह गया, तो ये आपका बन गया रिंग स्ट्रक्चर्स का। तो ये अल्फा क्यों है, क्योंकि आपका जो सेकेंड कार्बन fructose में सेकेंड कार्बन से अटैच OH ग्रुप अगर राइट साइड है तो अल्फा, और अगर लेफ्ट साइड है तो बीटा। ये पहचान है इसकी सेकेंड कार्बन से, fructose सेकेंड कार्बन, और आपको glucose में फर्स्ट कार्बन देखना पड़ेगा आपको। ओके, क्लियर हुआ? ये ऐसा थोड़े स्ट्रक्चर याद रखना है। तो इसको अल्फा डी माइनस fructose बोलेंगे, इसको इसको बोलेंगे बीटा डी माइनस fructose. अब ये जो स्ट्रक्चर है इसका किसके सिमिलर होता है, इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए, ठीक है ना। इसका जो स्ट्रक्चर होता है फ्यूराइन के, फ्यूराइन के सिमिलर है। किसके सिमिलर है? फ्यूराइन के। तो इसीलिए अब इसको हम बोलेंगे, देखो यहाँ नाम बदल सकता हूँ मैं, फ्यू फ्यूरेनोस, फ्रुक्टो, देखो फ्रुक्टो फ्यूरेनोस, ऐसा करना। इसका नाम क्या हो जाएगा? बीटा डी माइनस फ्रुक्टो, ठीक है, नीचे लिखता हूँ, जगह नहीं आ रहे, फ्रुक्टो, या फिर एक काम करता हूँ दूसरा नाम लिख के ही दे देता हूँ आपको, beta D minus fructo fructo furanose, ये ऐसा आएगा। अब इसको मैं ऐसा बना के देता आपको, ये fructose दूसरे नाम को तो, और हम इसको ऐसा लिखने वाले हैं, अल्फा डी माइनस फ्रुक्टो फ्यूरेनोज हो गया है, फ्यूराइन से लगाते। ये थोड़े स्ट्रक्चर सिंपल सिंपल से स्ट्रक्चर है, कोई ज़्यादा है नहीं। One two three four five six numbering रहेगी इसकी, हो गया, देख लीजिए सेम है। आप चाहो तो आप इसका अभी आप हावर्थ प्रोजेक्शन बना के देख सकते हो, इसका बना के दिखाता आपको अभी इसका हावर्थ प्रोजेक्शन, क्योंकि बहुत ही इजी है, बच्चों को बहुत हार्ड लगता है, लेकिन ये बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर है। अब आपको fructose का हावर्थ प्रोजेक्शन ड्रॉ करते आपको आना चाहिए। मैं हावर्थ प्रोजेक्शन ड्रॉ करने वाला हूँ, देखो ठीक है, हावर्थ प्रोजेक्शन, ओके। अब देखते हैं इसका हावर्थ प्रोजेक्शन कैसे करना है। तो इसमें भी पहले आपको ऐसा बनाना पड़ेगा, देखो इस टाइप से स्ट्रक्चर बना लेना है। एक मिनट, शेप अच्छा नहीं आया, ठीक है, ये ऐसा रहेगा। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए एक मिनट जरा, मैं जरा इसका शेप अच्छा नहीं बन रहा है, एक मिनट रुकिए जरा। <laughs> बोलेंगे सर आपसे नहीं बन रहा है तो हमसे कैसे बनेगा, है ना। वो बोर्ड पे क्या होगा, अभी मेरे को इसमें ज़्यादातर मुझे अभी ओबीएस सिस्टम में पढ़ाने की आदत हो गई है, तो ये स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर अभी ज़रा प्रॉब्लम हो गया अभी इसमें, ठीक है, चलेगा कोई बात नहीं। अब ये ऐसा आपको बना लेना है, तो नंबरिंग कर लीजिए इसकी। अब पहले अभी ये अल्फा, अल्फा में OH कहाँ पे होना चाहिए अब सोच लीजिए। अल्फा में अभी क्या करेंगे, अभी OH नीचे ले लेते हैं, OH को नीचे, मतलब वही रूल है, जो राइट साइड जितने भी आइटम्स ग्रुप है उसको प्लेन के नीचे लिखना है, प्लेन के नीचे। तो H हो गया, OH नीचे हो गया, C H two O H, numbering करते वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, ऐसा बना दिया हमने, बराबर है। अब देखिए सेकंड का हमने OH नीचे, फिर थर्ड का H नीचे और OH ऊपर, फोर्थ का OH नीचे, H ऊपर और इसका सिर्फ H होगा, खत्म। ये ऐसा स्ट्रक्चर। तो ये हो गया आपका क्या, ये नाम आएगा इसका अल्फा डी, ये वाला नाम हो गया इसका पूरा।
अब बीटा करना है तो बीटा में क्या करेंगे, अब मैं यहाँ नाम यह बदल देता हूँ बीटा, ये देख लीजिए बीटा। अब बीटा में क्या करना, पलटा दो उसको, खत्म। ओ एच को ऊपर और C H two O H को नीचे लिखो, हो गया खत्म। देखो स्ट्रक्चर तरीका समझ आ गया। जो राइट साइड की जितनी भी आइटम्स और ग्रुप है वो प्लेन के नीचे और लेफ्ट साइड के प्लेन के ऊपर, खत्म। तो अभी glucose में क्या करते हैं, हेक्सागोनल रिंग बनाना, अपर साइड ओ ऑक्सीजन ऊपर रखना, upper side, right side, right upper, right upper. और उसके बाद फिर इसमें क्या करना है आपको, आपको पेंटागोनल बनाना है, पेंटागोनल, उसमें हेक्सागोनल था, पेंटागोनल वो ऑक्सीजन ऊपर रखना, खत्म। बाकी का देख लेना, थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे आपको ये आ जाएगा। चलिए कर लीजिए इसको। ओके, अब हमको स्टार्ट करना है डाइसैकेराइड्स। मोनोसैकेराइड्स के पूरे स्ट्रक्चर हो गए, अब प्रैक्टिस करके देख लीजिए, आ जाएंगे, उसमें उतना डिफिकल्ट नहीं। जैसे मैंने बोला है मेरे वीडियो को बार बार देखते जाइए, उसको बार बार देखेंगे ना वीडियो को तो आपको समझ आएंगे मैं कैसे बोल रहा हूँ, बहुत बढ़िया तरीके से समझाया है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो अब देखते हैं यहाँ पे, अ, डाइसैकेराइड्स का मतलब क्या होता है, the carbohydrate which on hydrolysis gives two monosaccharide unit. जैसे देखो अब यहाँ पर एग्जाम्पल sucrose लिया हुआ है, तो इसका sucrose का हमने हाइड्रोलिसिस कर दिया, एसिडिक के लिए या फिर यहाँ पे इन्वर्टेज भी ले सकते हैं, ठीक है ना। ये आपका बायो कैटलिस्ट है इन्वर्टेज। तो अब यहाँ बनेगा आपका glucose और fructose। Glucose का पूरा नाम क्या बोलेंगे, डी प्लस glucose, fructose बोलेंगे डी माइनस fructose। और अभी अगर बोलना, ये सिंग्स में अगर रिंग में आएगा तो नाम बदल जाएगा, डी प्लस ग्लूकोपायरेनोस, इसका हो जाएगा डी माइनस फ्रुक्टोफ्यूरेनोस। रिंग में याद रखना है, रिंग स्ट्रक्चर, तो नाम याद रखना है कहां पे क्या यूज कर रहे हैं हम लोग। ओके, अब देखिए sucrose को हम बोलते हैं माल्ट शुगर, इसका प्लस 66.5 डिग्री रोटेशन, मतलब ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है। इसका हमने हाइड्रोलाइज करेंगे तो आपको मिलेगा डी प्लस glucose और डी माइनस fructose। तो glucose का होता है रोटेशन कितना उसका प्लस 52.7 डिग्री और इसका होता है माइनस 92.4 डिग्री। तो अभी इसको मैं, ये जो हाइड्रोलाइज प्रोडक्ट है इसको मैं इन्वर्ट शुगर बोल रहा हूँ। इन्वर्ट मतलब ऑपोजिट, इसका ऑपोजिट ऐसा क्यों हो रहा है, यहाँ पे देखेंगे इस पे साइन कितना है, प्लस का है, इस पे ओवरऑल क्योंकि 92 जाता है 52, इसलिए ओवरऑल माइनस साइन आएगा, तो साइन कन्वर्ट है प्लस टू माइनस, मतलब डेक्स्ट्रो रोटेटरी टू लिवो रोटेटरी, तो इसलिए इसको बोलते हैं इनवर्ट शुगर। ये क्वेश्चन आता है एमसीक्यूज में कि sucrose को क्या बोलते हैं हम लोग, इनवर्ट शुगर, और इस प्रोसेस को बोलेंगे इन्वर्जन ऑफ sucrose। क्या बोलेंगे, inversion of, inversion of sucrose बोलना पड़ेगा इसको, इन्वर्जन ऑफ sucrose, ये नाम आपको आएगा इसका, इन्वर्जन ऑफ sucrose, पूरे प्रोसेस को बोलेंगे इन्वर्जन ऑफ sucrose, है कि नहीं आसान। चलिए पढ़िए इसको, देख लीजिए। ओके, अब हम देखते हैं यहाँ पे sucrose का स्ट्रक्चर देखते हैं। अभी sucrose का, sucrose का अगर हमने हाइड्रोलिसिस किया तो आपको क्या मिल रहा है, glucose। Glucose मतलब alpha D plus glucose unit मिलेगा, ये, ये रहेगा एक यूनिट। दूसरा यूनिट क्या होगा आपका, beta D minus fructose unit, दो यूनिट से बना है। तो देखो यहाँ का ये कीटोनिक ग्रुप है, यहाँ पे ना कीटोनिक ग्रुप, तो यहाँ का ऑक्सीजन और यहाँ का अल्डिहाइड, ये दोनों बाउंड हो गए किसके, ग्लाइकोसाइड। मतलब यहाँ पर जो था OH ग्रुप था, यहाँ पर इसके पहले यहाँ अल्डिहाइड ग्रुप था, यहाँ का OH, यहाँ कीटोन ग्रुप पहले था, अब यहाँ पर क्या रहेगा CH2OH और यहाँ OH, तो यहाँ का OH और यहाँ का H, वाटर बाहर निकलेगा, बचा ऑक्सीजन। इसको हम ROR ईथर लिंकेज भी कभी के बोल सकते हैं। इसका नाम है alpha beta one two glycosidic linkage या फिर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, शॉर्ट में बोलेंगे इसको ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ये भी बोल सकते हैं आप इसको चाहो तो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ये भी नाम चलेगा आपका इसका लिंकेज, ये शॉर्ट में बोलेंगे। पूरा नाम अल्फा बीटा वन टू, क्योंकि अल्फा बीटा इधर किसका हमने अल्फा लिया है, इसका लिया बीटा, यहाँ का लिया वन कार्बन, यहाँ का लिया टू कार्बन, तो टू कार्बन कीटोनिक ग्रुप था, यहाँ का वन कार्बन अल्डिहाइड ग्रुप था, तो दोनों बाउंड हो गए ग्लाइकोसाइड, इसलिए ये हो जाएगा नॉन रिड्यूसिंग शुगर। तो sucrose याद रखना ये कैसा होता है, नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है, नॉन रिड्यूसिंग शुगर हो गया आपका sucrose, ये ध्यान रखना। क्यों हो गया, अभी हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा था इसके, देखो फर्स्ट कार्बन पे था पहले अल्डिहाइड, पहले मतलब ये हावर्थ प्रोजेक्शन बनने से पहले, और ये क्या है आपका यहाँ पे कीटोनिक ग्रुप, यहाँ कीटोनिक ग्रुप था, ये दोनों बाउंड हो गए। ये थोड़ा याद रखना, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, कर लीजिए इसको, ठीक है। ओके, अब देखते हैं maltose. देखिए ज़रा maltose, तो maltose का अगर आप हाइड्रोलिसिस करेंगे तो आपको मिलेंगे glucose के दो मॉलिक्यूल, याद आ रहा है आपको, हमने maltose का हाइड्रोलिसिस किया तो आपको मिलेगा glucose के दो मॉलिक्यूल्स, तो उसमें मिलते हैं अल्फा glucose. यहाँ पे जो नाम रहेगा, यहाँ पे रहेगा आपका alpha D, alpha D plus glucose, ठीक है ना, ये नाम है, ये नाम इसका आएगा, इसका भी वही रहेगा alpha D plus glucose. Okay, अब चाहो तो इसको आपको को ग्लूकोपायरेनोज भी बोल सकते हैं, इसको यहाँ पर इसको भी बोल सकते हैं आप, ग्लूकोपायरेनोज भी बोल सकते हैं, अगर आपको बोलना है तो वो भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो ये glucose का फर्स्ट यूनिट है, मतलब अल्फा glucose का फर्स्ट यूनिट है या अल्फा glucose का सेकंड यूनिट है। अब देखिए कैसा होता है, फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट कार्बन से अटैच OH, सेकंड यूनिट का फोर्थ कार्बन से अटैच OH, यहाँ से OH और यहाँ से OH, तो H और OH वाटर बाहर निकाल दो, बन गया आपका ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज या बॉन्ड बोलेंगे। तो यहाँ पे दोनों अल्फा है उसलिए एक ही वाले लिखेंगे alpha one four glycosidic bond, alpha है ना, दोनों अल्फा उसलिए डिफरेंट होता। पहले में देखो अल्फा बीटा था, अलग अलग था, उसलिए अल्फा बीटा वन टू लिखा था, यहाँ पे है अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइड बॉन्ड, ऐसा नाम आएगा इसका। ये नाम याद रखना, यही एमसीक्यूज में आते हैं, बाकी कुछ नहीं आता। और इसमें देखेंगे अभी कि फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट कार्बन जो है ये अल्डिहाइड ग्रुप, ये बाउंड है ग्लाइकोसाइडिक, लेकिन जो सेकंड यूनिट जो दिख रही है यहाँ पे, ये इसका फर्स्ट कार्बन हाइड्रोलिसिस करने से फ्री हो सकता है, इसलिए ये हो जाएगा आपका रिड्यूसिंग, ये हो जाएगा आपका रिड्यूसिंग शुगर हो जाएंगे। ये क्या हो जाएंगे आपके रिड्यूसिंग शुगर है, ये ये कैसा आपका रिड्यूसिंग शुगर बोलेंगे इसको हम लोग, क्योंकि इसका एक यूनिट का जो फर्स्ट कार्बन है वो हाइड्रोलिसिस से फ्री हो जाएगा, एच सी एच ओ बन सकता है, इसलिए रिड्यूसिंग शुगर बोलते हैं, ठीक है। कर लीजिए नोट इसको।
ओके, अब देखते हैं lactose. Lactose मिल्क शुगर, इसका हाइड्रोलिसिस किया तो आपको क्या मिलेंगे, glucose के दो मॉलिक्यूल, आपको एक गैलेक्टोज मिलेगा आपको यहाँ पर, ठीक है ना। ये आपका क्या हो जाएगा, गैलेक्टोज, और एक मिलेगा आपको glucose. क्या मिलेगा, गैलेक्टोज एंड glucose, बराबर है कि नहीं। देख लीजिए, बीटा डी प्लस गैलेक्टोज और beta D plus glucose, glucose और गैलेक्टोज दो मॉलिक्यूल मिलते हैं यहाँ पर। ये मिल्क शुगर है, हम क्या बोलते हैं lactose को, क्या बोलते हैं हम लोग, मिल्क, क्या बोलते हैं इसको, मिल्क शुगर भी बोलते हैं इसको। ये सब याद रखना पड़ेगा आपको, मिल्क शुगर। ओके, तो अभी देखो कैसे करना है। गैलेक्टोज का यहाँ से OH, क्योंकि इसमें क्या होता है पलटाना, फोर्थ का पलटाना पड़ता है, OH, OH नीचे H नीचे, ये तो ऐसी यूनिट है, तो सेम, इसका कुछ प्रॉब्लम नहीं, सिर्फ इसको हमने पलटा दिया, इसको OH ऊपर H नीचे, बीटा है ना, बीटा का ऊपर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ का OH और यहाँ का OH, वाटर निकल गया यहाँ से, अब बन गया आपका ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, ये बन गया आपका ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड या ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बोलते हैं। बॉन्ड को हम चाहो तो लिंकेज भी बोल सकते हैं यहाँ पर, ठीक है ना, लिंकेज चलता है। अब ये रिड्यूसिंग शुगर है क्योंकि देखो इसका तो बाउंड है सी एच ओ ग्रुप, लेकिन इसका हाइड्रोलिसिस क्या ये फ्री हो सकता है, इसलिए ये रिड्यूसिंग शुगर। तो आपके इसलिए जो sucrose है वो नॉन रिड्यूसिंग है, बाकी maltose lactose ये कैसे आपका रिड्यूसिंग शुगर में आ जाता है। ओके, ये आपको याद रखना। ये हो गया पूरे स्ट्रक्चर, मतलब यहाँ पर आपका अभी कंप्लीट हो गया है क्या, कार्बोहाइड्रेट फिनिश, सबसे बड़ा पार्ट बोलते हैं क्योंकि स्ट्रक्चर ज़्यादा देख रहे हैं, बहुत सारे आज के लेक्चर पूरे स्ट्रक्चर ही स्ट्रक्चर, इसके लिए आप आज का लेक्चर को समझने के बाद खूब प्रैक्टिस करेंगे आप। ओके, अब यहाँ से आपके रेगुलर आएंगे लेक्चर। अब नेक्स्ट जो है प्रोटीन, प्रोटीन को करीब करीब वन लेक्चर में बहुत सारा पार्ट हो जाएगा, वन मतलब उसको भी दो लेक्चर लगेंगे, चलो प्रोटीन के दो लेक्चर लगेंगे और आगे का फिर वन या टू लेक्चर, तो दो दो चार लेक्चर में ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा। अब फटाफट जाएगा देखो, अब जितने भी चैनल में सब लोगों ने जो पढ़ाएंगे चैप्टर वो सबको मैं क्रॉस करके दिखाऊंगा मैं अभी आपको। अब देखेंगे अभी आप, मैं पूरा क्रॉस करके फटाफट जाऊंगा। अभी सब लोगों ने खत्म कर दिया, कई लोगों के एंडिंग एंडिंग में है ना, तो मैं वहाँ जल्दी जल्दी पहुँचूंगा। देखिए अब आप, ठीक है, बेफिक्र रहिए। अब आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, आप आपको यहाँ से कोई तकलीफ नहीं होगी। ओके, चलिए आप पढ़ते रहिए और एंजॉय कीजिए स्टडी। ओके बाय। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और पूरा वीडियो देखने के लिए बोलना अपने फ्रेंड्स को, आप भी देखिए, आपके फ्रेंड्स को भी देखने लगे। अब यहाँ से आपको किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। चलिए ओके बाय।